तो कैसे हो, सब सही है? तो जैसा कि आपको पता है कल micromax ने अपना दो नया फ़ोन ड्रॉप किया और दोनों फ़ोन की प्राइसिंग बहुत ही ज़्यादा किलर है। तो क्या सच में micromax ने चीनी कम कर दिया? कमेंट करके ज़रूर बताना, मेरे हिसाब से तो लग रहा है कुछ ऐसा ही। तो आज हम लोग कंपेयर करने वाले हैं micromax के IN Note 1 को Redmi के note 9 के साथ में, क्योंकि दोनों फ़ोन की प्राइसिंग बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है और स्पेसिफिकेशन ना बहुत ही क्लोज टू सिमिलर निकल के आया है। तो वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है। स्पेक्स के ऊपर दोनों फ़ोन का कंपैरिजन आज होने वाला है, क्योंकि दोनों फ़ोन बहुत ही कांटे के टक्कर के साथ में आया है और प्राइसिंग और स्पेसिफिकेशन बहुत ही ज़्यादा किलर है। मेरे सबसे micromax का बहुत ही ज़्यादा कमाल का फ़ोन है IN Note 1। गेमिंग कर लो, परफॉर्मेंस के लिए, बाकी सभी चीज़ों के लिए ओवरऑल फ़ोन बहुत ही दमदार निकल के आया। तो चलो कंपेयर करते हैं दोनों फ़ोन को और देखते हैं एट the end कौन सा फ़ोन विनर होने वाला है और आपके लिए कौन बेस्ट होगा। तो चलो फिर शुरू करें। तो देखो कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं सबसे पहले प्राइसिंग से, क्योंकि प्राइसिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक नए स्मार्टफोन के लिए। तो Redmi Note 9 आपको तीन रैम वेरिएंट में देखने मिलता है, चार जी बी की RAM, sixty four G B internal storage, four G B की RAM, one twenty eight G B internal storage और सिक्स जी बी रैम का भी वेरिएंट है। लेकिन आज हम लोग फोकस करने वाले हैं दो रैम वेरिएंट के ऊपर, क्योंकि micromax का जो फोन है Note 1 उसमें आपको चार चौंसठ और चार एक सौ अट्ठाईस का स्टोरेज है, जो आपको Redmi Note 9 में भी देखने को मिलता है। लेकिन एक एक्स्ट्रा रैम वेरिएंट आपको Redmi के Note 9 में देखने को मिल जाता है सिक्स जी बी का, जो हम लोग इसे डिस्कार्ड फिलहाल के लिए करने वाले हैं। तो दोनों फोन की प्राइसिंग के ऊपर बात करें तो Redmi का Note 9 स्टार्ट होता है बारह हज़ार से और इसका चार G B RAM one twenty eight G B variant है ना, वो आपको तेरह हज़ार पाँच सौ में देखने को मिलता है। लेकिन वहीं पे micromax है जो स्टार्टिंग प्राइसिंग मतलब four G B की रैम सिक्सटी फोर जी बी के इंटरनल स्टोरेज, जिसकी प्राइसिंग स्टार्ट होती है ग्यारह हज़ार से और चार G B की रैम one twenty eight G B की प्राइसिंग आपको बारह हज़ार पाँच सौ में देखने को मिलता है। नो डाउट बहुत ही ज़्यादा सस्ता है, पंद्रह सौ हज़ार रुपये सस्ता आपको देखने को मिलता है दोनों रैम वेरिएंट में अगर आप कंपेयर करते हैं note 9 के साथ में। तो प्राइसिंग में तो विनर है micromax का IN Note 1, जो बहुत ही अच्छी बात है। अब बात करते हैं डिस्प्ले टाइप के ऊपर कि दोनों फ़ोन में आपको कैसा डिस्प्ले मिलता है और कितना रेजोल्यूशन के साथ में आता है। तो दोनों फ़ोन में आपको फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले है, लेकिन Redmi Note 9 में आपको 6.57 इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो एक फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले है। टॉप लेफ्ट कॉर्नर में आपको पंच होल देखने मिलता है। लेकिन micromax का जो डिस्प्ले है ना, वो आपको 6.67 इंचेस का है, जो थोड़ा ज़्यादा बड़ा है और थोड़ा ज़्यादा बेटर लगने वाला है। लेकिन दोनों आईपीएस के साथ में आता है, आईपीएस डिस्प्ले टाइप है। लेकिन देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा micromax का डिस्प्ले लगता है, क्योंकि आपको सेंटर में पंच होल देखने मिलता है, जो थोड़ा लेटेस्ट लगता है और थोड़ा अच्छा निकल के आया है। तो कुछ इस तरह का दोनों फ़ोन का आपको डिस्प्ले देखने को मिलता है। बात करते हैं कौन सा फ़ोन का ज़्यादा अच्छा आपको डिस्प्ले मिल जाएगा। तो नो डाउट आपको थोड़ा ज़्यादा बेटर डिस्प्ले मिलता है micromax का IN Note 1 के अंदर, लेकिन प्रोटेक्शन आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की मिल जाता है Redmi Note 9 के अंदर। तो अब बात करते हैं दोनों फोन के सेल्फी कैमरा के ऊपर कि कितने एमपी का आपको सेल्फी कैमरा दोनों फोन में आउट ऑफ द बॉक्स मिल जाता है। तो Redmi के Note 9 में आपको देखने मिलता है 13 एमपी का सेल्फी कैमरा और वहीं पे Micromax के आपको IN Note 1 में देखने मिलता है 16 एमपी का सेल्फी कैमरा। मतलब करेंटली जो सिचुएशन चल रहा है, जो प्राइसिंग में आपको फोन मिलता है तो आपको 13 एमपी का ही सभी लोग देते हैं इस प्राइसिंग के अंदर, लेकिन Micromax ने आपको 16 एमपी का सेल्फी दिया है, जो बहुत ही अच्छी बात है। कॉम्पिटिशन अच्छा खासा क्रिएट कर दिया है चाइनीज फोन के साथ में। तो अब बात करते हैं दोनों फोन के बैक कैमरा के ऊपर। तो Redmi के Note 9 में आपको मिल जाता है क्वाड कैमरा का सेटअप, जिसमें प्राइमरी कैमरा आपको 48 एमपी का है, सेकेंडरी कैमरा आपको एक अल्ट्रा वाइड लेंस है जो आपको 8 एमपी का देखने मिल जाएगा, मतलब 8 एमपी का है। थर्ड कैमरा आपको 2 एमपी का जो एक डेप्थ लेंस है और लास्ट कैमरा आपको 2 एमपी का है जो एक मैक्रो लेंस है। लेकिन Micromax के ऊपर बात करें तो Micromax का IN Note 1 के अंदर आपको मिलता है क्वाड कैमरा, सिमिलर है 48 एमपी का, लेकिन इसमें जो अल्ट्रा वाइड लेंस है वो आपको 5 एमपी का मिल जाता है और बाकी का जो दो लेंस है ना वो आपको 2 2 एमपी का मिल जाता है। तो कैमरा के ऊपर हम लोग ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि अभी हम लोग के पास कुछ भी रिजल्ट नहीं है कि Micromax के फ़ोन से कैसा अच्छा पिक्चर आता है या अच्छा नहीं आता है। जब हैंड्स ऑन होगा तभी पता चलेगा, लेकिन ऑन द पेपर के ऊपर बात करें तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिल रहा है Redmi का Note 9। तो अब बात करते हैं बैटरी कैपेसिटी के ऊपर कि कितने एमएच का आपको दोनों फ़ोन में बैटरी मिल जाता है। तो Redmi के Note 9 में आपको देखने को मिलता है 5020 mAh का बैटरी, जो सपोर्ट करता है 22.5 वोल्ट की चार्जिंग, लेकिन ओवरऑल बोलूँ तो 18 वोल्ट का ही आपको चार्जिंग सपोर्ट मिल जाता है। सेम आपको Micromax के भी फ़ोन में देखने को मिलता है 5000 mAh का बैटरी, लेकिन ये भी सपोर्ट करता है 18 वोल्ट की चार्जिंग। तो चार्जिंग में तो एटलीस्ट दोनों फ़ोन सिमिलर होने वाला है, 20 mAh का बस फर्क है, लेकिन ओवरऑल एट द एंड आपको सपोर्ट और सेम चार्जिंग स्पीड दोनों फ़ोन में मिलता है Micromax और Redmi के ऊपर। तो बैटरी कैपेसिटी और चार्जिंग के ऊपर दोनों फ़ोन सिमिलर निकल के आया है। तो कैसा लग रहा है आपको वीडियो? वीडियो में मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को भी डन से क्लिक करना, मतलब दबा दो यार, और क्या। तो देखो बात करते हैं दोनों फ़ोन के डिज़ाइन के ऊपर। तो दोनों फ़ोन आपको पॉलीकार्बोनेट बैक के साथ में आता है, लेकिन पर्सनली बैक से बात करूँ ना तो Micromax का फ़ोन ज़्यादा प्रीमियम लगता है, क्योंकि जो Redmi का फ़ोन है ना उसमें आपको बीच में देखने मिलता है कैमरा सेटअप, जो पर्सनली मेरे को पसंद नहीं है। आपको अच्छा लगता है वो आपके चॉइस पर डिपेंड करता है, ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। मेरे को ज़्यादा अच्छा बैक डिज़ाइन लगा Micromax का। कैसा लगा आपको, कौन सा फ़ोन ज़्यादा पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताना, ज़रूर सच्चाई बोलना। अगर आपके पास Redmi Note 9 है तो ऐसा मत तारीफ कर देना, जो आपको सही लग रहा है वही बताना। तो दोनों फ़ोन हमको फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक साइड में देखने को मिलता है, रियर फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ में आता है, जो प्लेसमेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा जगह किया गया है। तो अब बात करते हैं दोनों फ़ोन के परफॉर्मेंस डिपार्टमेंट के ऊपर कि कौन सा प्रोसेसर के साथ में आपको दोनों फ़ोन मिल जाता है। तो सरप्राइजली दोनों फ़ोन में आपको सिमिलर प्रोसेसर है, MediaTek का हीलो जी जो गेमिंग परफॉर्मेंस बाकी सभी कुछ बहुत ही कमाल का करवा देगा और साथ में हाइपर टर्बो इंजन का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है, जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको गेमिंग में आउटपुट निकाल के दे देगा। ये प्रोसेसर आपको 12 एन एम पे बेस्ड है, जो बहुत ही अच्छी बात है और बैटरी इफिशिएंट भी प्रोसेसर है, तो परफॉर्मेंस में आपको कोई भी फर्क नहीं आने वाला है। लेकिन हाँ, micromax में थोड़ा ज़्यादा अच्छा आपको परफॉर्मेंस मिल सकता है डे टू डे यूजेज में, क्योंकि ये फ़ोन आपको स्टॉक एंड्रॉयड के साथ में आता है, मतलब स्टॉक एंड्रॉयड का आपको इसमें फील मिलने वाला है। कोई भी मी यूआई का झंझट नहीं है, कोई भी अदर आपको यूआई चढ़ा हुआ नहीं है जो अदर रैम कंज्यूम करेगा। इसमें आपको स्टॉक एंड्रॉयड का फील मिलने वाला है और इसमें कोई भी फालतू के ब्लॉट वेयर्स, फालतू के एप्लीकेशन नहीं है, बस गूगल का ही एप्लीकेशन इसमें आपको देखने को मिलेगा, अदर कोई एप्लीकेशन नहीं है। साथ में कोई एड्स भी नहीं आता है। रेडमी के, रियलमी के फ़ोन में आपको एड्स देखने को मिलता है, लेकिन micromax के फ़ोन में कोई भी ऐड देखने को नहीं मिलेगा, मतलब फालतू के आपको एड्स फ़ोन में नहीं आएगा, जो बहुत ही अच्छी बात है। सबसे अच्छी बात यही है कि micromax में आपको क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड का फील मिलने वाला है, कोई भी फालतू के ब्लॉटवेयर्स नहीं मिलेगा और कोई फालतू के एड्स भी नहीं देखने मिलेगा, जो सबसे अच्छी बात है। और micromax ने यह भी क्लेम किया है कि दो साल का आपको गारंटी अपडेट मिलने वाला है इस फोन में, मतलब दो साल तक कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, डेफिनेटली इस फोन में आपको अपडेट मिलने वाला है। तो कुछ इस तरह का दोनों फोन देखने में आया है, कैसा लगा आपको दोनों फोन कमेंट करके जरूर बताना। तो कुछ इस तरह का दोनों फोन निकल के आया है, रेडमी का note 9 और micromax का IN Note 1। दोनों फोन में आपको टाइप सी पोर्ट के साथ में आता है, साथ में हेडफोन जैक का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से बहुत ही कमाल का फोन है और micromax ने बहुत ही अच्छा टक्कर दिया है चाइनीज़ फ़ोन के साथ में और साथ में चीनी कम कर दिया है। लेकिन बहुत सारे फैक्टर में micromax को भी फोकस करना चाहिए, क्योंकि micromax ने ये डिक्लेयर नहीं किया कि कौन सा लेंस है 48 एमबी का, साथ में स्क्रीन में कौन सा प्रोटेक्शन यूज़ किया है ये भी डिक्लेयर नहीं किया। जहां तक मेरे को लगता है कि micromax के फ़ोन में आपको कोई भी गोरिल्ला ग्लास की कोटिंग देखने को नहीं मिलती है, आपको यहाँ पे कोई भी प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलता है। कोई बात नहीं यार, हम लोग तो ऐसे भी टेम्पर्ड ग्लास यूज़ करते ही हैं फ़ोन में, तो इसमें भी चढ़ा लेना और क्या। तो कुछ इस तरह का दोनों फ़ोन निकल के आया है। ओवरऑल बात करूँ तो micromax के फ़ोन में आपको बेस्ट वैल्यू फॉर मनी मिलने वाला है। अगर प्राइस के ऊपर बात करूँ तो बहुत ही अच्छा आपको मिलेगा, प्राइस टू परफॉर्मेंस जो बहुत ही अच्छा निकल गया। तो ग्यारह हज़ार में सबसे बहुत ही कमाल का फ़ोन है। पोको का एम टू छोड़ो, रेडमी का नाइन प्राइम छोड़ो, रेडमी का note 9 छोड़ो और micromax का IN Note 1 को पकड़ लो, झप्पी पालो और क्या। तो कुछ इस तरह का निकल के है दोनों फ़ोन का कंपैरिजन। क्या लगता है आपको कौन सा फ़ोन विनर है? मेरे हिसाब से micromax थोड़ा ज़्यादा लीड कर रहा है note 9 के कंपैरिजन में। आप भी थोड़ा अपनी बातें कमेंट में ज़रूर बयां करना। तो कुछ इस तरह का वीडियो निकल के है दोनों फ़ोन का कंपैरिजन, बहुत ही कमाल का और बहुत ही अच्छा लगा मेरे को भी कंपेयर करने में। तो वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और हाँ बेल बटन में टन से क्लिक करना मत भूलना, दबा दो यार और क्या, हमें भी एक लाख करना है, थोड़ा करवा दो यार, मदद कर दो और क्या। तो ठीक है व्यूअर्स, मिलते हैं, चल करते हैं अपने ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, hi fi.